Hello guys, welcome to my YouTube channel Vishnu facial 23। दोस्तों, आज हम जानेंगे conversational question and their answer, यानी बातचीत संबंधी जो प्रश्न होते हैं उनके और उनके उत्तर के बारे में। ये प्रश्न हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, ये हमारे दैनिक जीवन में रोज़ प्रयोग किए जाते हैं, इसीलिए इनका जानना हमारे लिए बहुत आवश्यक है। तो दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो दोस्तों आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, What is your name, यानी तुम्हारा क्या नाम है। इसका answer हो जाएगा sir my name is Vishnu. जैसे मेरा नाम विष्णु है तो मैंने यहाँ लिख दिया विष्णु। आपका जो भी नाम होगा आप यहाँ लिख सकते हैं। तो आप हो जाएगा my name is Vishnu, आपका जो नाम है आप यहाँ लिखेंगे। तो उसके बाद हमारा दूसरा क्वेश्चन है, What is the name of your father, यानी तुम्हारे पिताजी का क्या नाम है। तो इसका हो जाएगा sir the name of my father is mister Arvind, यानी आपके पिताजी का जो नाम होगा आप यहाँ मिस्टर करके लिख सकते हैं, जो भी हो। तो अगला हमारा है What is your father और what work does your father do, यानी आपके पिताजी क्या काम करते हैं। ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है, What is your father या what work does your father do, ऐसे भी पूछ सकते हैं। तो इसका हो जाएगा sir my father is a doctor, यानी मेरे पिताजी एक डॉक्टर हैं। आपके पापा जो होंगे वो आप यहाँ लिख सकते हैं, doctor, engineer, master, clerk, salesman, कुछ भी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है how many brother have you, यानी तुम्हारे कितने भाई हैं। इसका हो जाएगा sir I have two brother, यानी हमारे दो भाई हैं। आपके जितने भाई होंगे यहाँ, यहाँ पे लिख सकते हैं आप, ये आपकी इच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है how many sister have you, यानी तुम्हारी कितनी बहनें हैं। Sir I have only one sister, यानी मेरी केवल एक बहन है, तो मैंने यहाँ एक लिख दिया है। अगला क्वेश्चन है how old are you, यानी तुम कितने वर्ष के हो, तुम्हारी उम्र क्या है। तो हो जाएगा sir I am twelve years old, sir मैं बारह साल का हूँ। आपकी जितनी एज होगी आप यहाँ पे उसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है what is the name of your eldest brother, यानी कि तुम्हारे बड़े भाई का क्या नाम है। तो इसका हो जाएगा sir the name of my eldest brother is Rakesh, यानी मेरे बड़े भाई का नाम क्या है, राकेश है। आपके भाई का जो नाम होगा आप यहाँ पे लिख सकते हैं। हमारा अगला है वेयर do you live, यानी तुम कहाँ रहते हो। तो sir I live at Lucknow, ये जगह का नाम है, आप जिस जगह पे रहते हैं उस जगह का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। Sir I have sorry I live at Lucknow. Next हमारा है question number nine, what is the name of your school, यानी तुम्हारे स्कूल का क्या नाम है। तो हो जाएगा the name of my school is P S inter college, आप अपने यहाँ पे कॉलेज का नाम लिख देंगे। बहुत ही सिंपल है।
नेक्स्ट हमारा है who is your head master, यानी तुम्हारा प्रधानाचार्य कौन है। हो जाएगा sir my sir mister G S Tiwari is our head master, यानी हमारे जो प्रधानाचार्य हो मिस्टर जी एस तिवारी हैं। आपके अपने हेडमास्टर का नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है in which class do you read, या ऐसे भी हो सकता है what class do you read, यानी तुम किस कक्षा में पढ़ते हो। तो इसका हो जाएगा sir I read in class eight, मैं कक्षा आठ में पढ़ता हूँ। हमारा नेक्स्ट है हु टीचेज यू इंग्लिश, यानी तुम्हें अंग्रेजी कौन पढ़ाता है। तो हो जाएगा sir mister Pathak teaches us English, यानी मिस्टर जो पाठक हैं हमें इंग्लिश पढ़ाते हैं। अपने टीचर का नाम लिख सकते हैं जो आपको इंग्लिश पढ़ाते हैं। नेक्स्ट हमारा है which subject do you like most, यानी तुम्हें सबसे अधिक प्रिय सब्जेक्ट कौन लगती है, कौन सी विषय। तो मेरा तो हो जाएगा sir I like English most, sir मैं सबसे प्रिय मेरी विषय क्या है, अंग्रेजी है, तो मैंने यहाँ पे अंग्रेजी लिखी। आपको जो विषय पसंद हो वहाँ पे लिख सकते हैं आप। नेक्स्ट हमारा है who is your best friend, यानी तुम्हारा सबसे प्रिय दोस्त कौन है। Sir Vikas is my best friend, जैसे मेरा बेस्ट है विकास बेस्ट फ्रेंड, मैंने विकास का नाम लिखा। आपका बेस्ट फ्रेंड जो है इस पर लिख सकते हैं sir Vikas is my best friend. Next हमारा है वेयर वीयर यू बॉर्न, यानी तुम्हारा जन्म कहाँ हुआ था। Sir I was born at Lucknow, जैसे मेरा जन्म लखनऊ में होता, मैंने लखनऊ में लिखा। आपका जहाँ हुआ होगा आप लिख सकते हैं, किसी भी जगह का नाम हो जाएगा I was born at Lucknow. हमारा नेक्स्ट है what is the name of your district, यानी तुम्हारे ज़िले का क्या नाम है। अपने ज़िले का नाम लिख देंगे आप। तो मैंने, मैं जैसे लिख रहा हूँ sir the name of my district is Barabanki, तो मैंने यहाँ पे अपने ज़िले का नाम लिखा है। तो दोस्तों ऐसे भी और क्वेश्चन है जिसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।